नमस्कार, कक्षा दस, एक्सरसाइज सात पॉइंट एक का प्रश्न पहला है, दूरी सूत्र के अनुसार इन दो बिंदुओं के मध्य की दूरी ज्ञात कीजिए। तो बच्चों, हम मान लेते हैं कि यहाँ हमारे पास एक बिंदु है ए, जिसके निर्देशांक है माइनस पाँच कोमा सात, और दूसरा बिंदु है बी, जिसके निर्देशांक है माइनस एक कोमा तीन। तो ए और बी के मध्य की दूरी हमने ज्ञात करनी है। तो बेटा, दूरी सूत्र के अनुसार आशा करता हूँ आपने दूरी सूत्र वाला हमारा वीडियो और इसका प्रथम भाग का जो वीडियो है वह ज़रूर देखा होगा। तो दूरी सूत्र के अनुसार दूरी किसके बराबर है? Under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। आशा करता हूँ ये आपको समझ आया होगा। बेटा ये x two x one y two y one क्या है? टू मतलब पहला बिंदु, सॉरी दूसरा बिंदु, वन मतलब पहला बिंदु। एक्स टू पहला बिंदु ये है, दूसरा बिंदु ये है। एक्स टू का मतलब दूसरे बिंदु में एक्स का निर्देशांक, एक्स वन का मतलब पहले बिंदु में एक्स का निर्देशांक, वाई टू मतलब दूसरे बिंदु में वाई का निर्देशांक, वाई मतलब पीछे वाला, एक्स मतलब आगे वाला, वाई वन मतलब वन मतलब पहला बिंदु, तो पहले बिंदु में वाई यानी वाई का निर्देशांक। ठीक है बच्चों, तो आइए हम करते हैं। अब दूरी किस, दूरी किसकी, ए और बी की, तो हम यहाँ लिख देंगे ए बी बराबर। आइए अब हम ये दूरी ज्ञात करते हैं। <clears throat> रूट लगा देंगे। एक्स टू, एक्स टू यानी दूसरे बिंदु में एक्स का निर्देशांक, वो है माइनस वन, निशान कोई नहीं छोड़ना प्लस माइनस का, माइनस का निशान ये फार्मूले वाला लगाया। एक्स वन, अब देखिए एक्स वन कितना है, माइनस पाँच, तो ये हो गया माइनस पाँच। ध्यान देना बच्चों, यहाँ दो माइनस क्यों लिखे हैं मैं बताता हूँ। पहला माइनस लिखा क्योंकि एक्स टू के बाद माइनस है फार्मूले में, वो लिख दिया। एक्स वन के साथ भी माइनस पाँच है इसलिए ये लिख दिया। इन दोनों निशानों को अलग करने के लिए हम छोटी ब्रैकेट डालते हैं और यहाँ पर एक बड़ी ब्रैकेट डालकर, फ्लावर ब्रैकेट डाल के इसके ऊपर लिखते हैं स्क्वायर, क्योंकि इन दोनों का बाद में स्क्वायर करना है। Plus y two, y two देखिए टू यानी दूसरे बिंदु में y का निर्देशांक जो कि है तीन, minus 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 y one पहले बिंदु में y का निर्देशांक जो कि है सात, इनका हम कर देंगे स्क्वायर। अब हमें इसे आगे हल करना है। दूरी ए बी बराबर होगी, सबसे पहले बड़ा सा रूट लगाएंगे, ये रूट रहेगा जब तक हम इसे हल नहीं करते।
अब इसको खोलना है हमने, देखो ध्यान से, minus one minus into minus plus, तो ये आ गया माइनस वन प्लस फाइव इसका स्क्वायर प्लस, यहाँ पर हो गया देखिए प्लस माइनस माइनस, सात में से तीन माइनस किया चार, साथ में बड़ी रकम का निशान माइनस इसका स्क्वायर। अगले स्टेप में ए बी बराबर फिर से रूट तो लगाना ही लगाना पड़ेगा, प्लस माइनस माइनस पाँच में से वन माइनस कर दिया चार, इसका स्क्वायर, साथ में बड़ी रकम, बड़ी रकम है पाँच, उसके साथ है प्लस का निशान, तो प्लस का निशान जब होता है तो हम लगाते नहीं। आगे देखिए, अब प्लस माइनस माइनस नहीं करना बेटा, क्योंकि इस माइनस का स्क्वायर भी होना है, इसलिए बीच में रहेगा प्लस, और चार, चार का स्क्वायर होता है सोलह। ठीक है बच्चों, तो ए बी किसके बराबर आएगा, रूट रहेगा चार का स्क्वायर सोलह प्लस सोलह यहाँ पे भी है, तो ए बी किसके बराबर आ गया, रूट बत्तीस इकाई। और जैसा कि हमने पिछले प्रश्न में किया था, हम इस उत्तर को यहाँ भी छोड़ सकते हैं, हम चाहें तो बत्तीस का आगे अभाज्य गुणन खंडन भी कर सकते हैं। देखिए बत्तीस होता है दो गुना सोलह बत्तीस, दो गुना आठ सोलह, दो गुना चार आठ, दो दूनी चार और दो एकम दो, यानी बत्तीस होता है दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो पाँच बार। तो मैं इसे ही इसको लिखता हूँ, ए बी बराबर रूट बत्तीस यानी दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो। अब हम क्या करेंगे बच्चों, याद है ना आपको, जोड़े बनाएंगे। इन दो में से एक दो रूट के बाहर चला जाएगा और इन दोनों में से एक दो रूट के बाहर चल जाएगा। अब ये दोनों हो गए, ये दोनों हो गए, बाकी कितने बच गए, सिर्फ एक दो बच गया जो कि रूट के अंदर फंस गया है। ठीक है, तो बाहर कितना आ गया देखिए, दो गुना दो चार, अंदर कितना बच गया रूट दो। इन सब के साथ हम लिख देंगे इकाई, इकाई, इकाई और इकाई। इसका अर्थ क्या हुआ कि हमारे पास ए बी का मान कितना आ गया है, चार रूट दो इकाई। आप इसको यहाँ भी छोड़ सकते हैं, ठीक है। ए बी बराबर रूट बत्तीस इकाई, या इसका आगे अभाज्य गुणन खंडन कर दें, वैसे असली उत्तर ये होना चाहिए हमेशा ए बी बराबर, क्योंकि आपको अभाज्य गुणन खंडन सिखाई है इसलिए ए बी बराबर चार रूट दो इकाई। तो बच्चों हमने देखा इसमें, इस प्रश्न में हमें दो बिंदु दिए गए थे, हमने उनको बिंदुओं के रूप में रख के और दूरी सूत्र के अनुसार, दूरी सूत्र क्या है एक बार फिर देखें, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, इस पूरे का रूट। तो इन वैल्यूज को हमने यहाँ रख के इस दूरी सूत्र को हल किया है। दूरी सूत्र के अनुसार हमने इन दोनों बिंदुओं के मध्य की दूरी को ज्ञात किया है। आशा करता हूँ यह वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। और यदि आप इस प्रश्नावली के बाकी प्रश्नों को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाकी वीडियोस को वहां पर देख लीजिए। धन्यवाद।